दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि सीआईएसएफ फोर्स क्या है। सीआईएसएफ के बारे में आज हम आपको फुल डिटेल्स में बताने वाले हैं और इसके रैंक एंड सैलरी के बारे में भी हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। साथियों, सीआईएसएफ की full form होती है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, जिसे हिंदी में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल कहते हैं। इसकी जो स्थापना है वो साल उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। इनका जो मेन काम होता है वो होता है सरकारी उद्योगों को सुरक्षा प्रदान करना, यानी कि जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टीज़ होती हैं उन्हें सिक्योरिटी देने का काम सीआईएसएफ का ही होता है। दोस्तों, सीआईएसएफ आपको airport, seaport, metro stations, ISRO, nuclear power plants, इन सभी में आप सीआईएसएफ को देख सकते होंगे। तो साथियों, ये तो हो गया कि सीआईएसएफ क्या है और इसका काम क्या होता है। अब यदि हम बात करें इसके रैंक और सैलरी की, दोस्तों जो इनकी रैंक की शुरुआत है वो होती है कांस्टेबल से, जो कि लेवल थ्री में आते हैं। तो दोस्तों, इनकी जो लेवल थ्री में वो रैंक होती है कांस्टेबल की, उनको पे बैंड वन के तहत सैलरी दी जाती है और जो इनकी बेसिक सैलरी होती है वो होती है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक। यानी कि जब आप पहली बार इसमें कांस्टेबल लेवल पर ज्वाइन करते हैं तो आपको शुरुआती सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ दी जाती है और उसमें आपकी जो मैक्सिमम सैलरी है वो उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक हो जाती है और जो आपके अलाउंस होते हैं वो भी आपको इस सैलरी से अलग दिए जाते हैं। इसके बाद आते हैं लेवल फोर हेड कांस्टेबल की रैंक। इनको पे बैंड वन के तहत सैलरी दी जाती है और इनकी जो बेसिक सैलरी होती है वो होती है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये तक। इसके बाद लेवल फाइव रैंक होती है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की। इन्हें भी पे बैंड वन के तहत सैलरी मिलती है और इनकी जो बेसिक सैलरी होती है वो मिनिमम होती है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये और जो मैक्सिमम होती है वो हो जाती है बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक। और जो आपके अदर अलाउंस होते हैं, अन्य भत्ते होते हैं, वो भी आपको इस सैलरी से अलग दिए जाते हैं। इसके बाद है लेवल सिक्स रैंक होती है इसमें सब इंस्पेक्टर की और इसमें इनको पे बैंड टू के तहत इसमें सैलरी दी जाती है, जिसमें बेसिक सैलरी आपकी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये रहती है और अलाउंस आपको सब में अलग ही मिलते हैं। इसके बाद है लेवल सेवन रैंक होती है इंस्पेक्टर की। इसमें पे बैंड टू के तहत सैलरी मिलती है और इनकी जो सैलरी है वो बेसिक सैलरी चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये रहती है और जो आपकी मैक्सिमम सैलरी है वो रहती है एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये। इसके बाद अगली रैंक होती है वो होती है असिस्टेंट कमिश्नर की। इनका लेवल टेन रहता है और जो इनको सैलरी है वो पे बैंड थ्री के तहत मिलती है। इनकी शुरुआती सैलरी छप्पन हज़ार एक सौ रुपये तक रहती है और जो बेसिक सैलरी इनकी मैक्सिमम होती है वो होती है एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। इसके बाद है लेवल इलेवन, जो कि रैंक है डीसी यानी कि डिप्टी कमिश्नर की। इसमें पे बैंड थ्री के तहत सैलरी मिलती है और इनकी जो बेसिक सैलरी है वो शुरुआती सैलरी आपकी sixty seven thousand seven hundred rupees और जो आपकी मैक्सिमम सैलरी रहती है वो है two lakh eight thousand seven hundred. तो ये आपकी बेसिक सैलरी इसमें रहती है। इसके बाद लेवल ट्वेल्व है जिसकी रैंक होती है कमांडेंट की। इसमें आपको पे बैंड थ्री के तहत सैलरी मिलती है और जो बेसिक सैलरी है इसमें वो शुरुआत में आपकी अठहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये रहती है और जो इसमें मैक्सिमम सैलरी है वो रहती है आपकी दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये। तो ये आपकी लेवल टेन की कमांडेंट की रैंक होती है। इसके बाद है लेवल थर्टीन जिनकी रैंक होती है सीनियर कमांडेंट की।
इसमें आपको पे बैंड फोर के तहत सैलरी मिलती है और जो बेसिक सैलरी है वो रहती है इसकी एक लाख तेईस हज़ार एक सौ रुपये और जो मैक्सिमम सैलरी है वो रहती है दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये और जो अलाउंस हैं वो आपको अलग से दिए जाते हैं। इसके बाद है लेवल थर्टीन ए, इसमें जो रैंक है वो होती है डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल की। इसमें आपको पे बैंड फोर के तहत सैलरी मिलती है, जिसमें आपकी बेसिक सैलरी एक लाख इकतीस हज़ार एक सौ रुपये से शुरुआत होकर दो लाख सोलह हज़ार छः सौ रुपये आपकी मैक्सिमम सैलरी रहती है। इसके बाद है लेवल फोर्टीन, जिसमें रैंक होती है आपकी आईजी यानी कि इंस्पेक्टर जनरल की। इसमें आपको पे बैंड फोर के तहत सैलरी मिलती है, जिसमें आपकी बेसिक सैलरी एक लाख चवालीस हज़ार दो सौ रुपये से शुरू होकर दो लाख अट्ठारह हज़ार दो सौ रुपये रहती है। इसके बाद रैंक आती है इसमें लेवल फिफ्टीन की, जिसमें आपको एडिशनल डायरेक्टर जनरल की रैंक मिलती है। इसमें जो पे बैंड होता है वो एच ए जी का होता है, जिसमें आपकी जो बेसिक सैलरी है वो आपकी एक लाख बयासी हज़ार दो सौ रुपये से शुरू होकर दो लाख चौबीस हज़ार एक सौ रुपये आपकी मैक्सिमम सैलरी रहती है। इसके बाद जो इसमें सबसे हाईली रैंक होती है वो होती है लेवल सेवनटीन की, जिसमें रैंक रहती है डीजी यानी कि डायरेक्टर जनरल की। इसमें जो पे बैंड है वो एपेक्स फिक्स्ड के तहत आता है और जो इसमें बेसिक सैलरी रहती है वो दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये रहती है। ये दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये आपकी बेसिक सैलरी मिनिमम है, इससे ऊपर ही आपको सैलरी मिलती है। जो आपके अदर अलाउंस होते हैं उन सभी को मिला के ढाई लाख से ऊपर सैलरी इसमें बैठ जाती है। तो ये सीआईएसएफ की सबसे हाईली रैंक है, जो कि है डीजी यानी कि डायरेक्टर जनरल की। तो साथियों, सीआईएसएफ में कांस्टेबल से लेकर डीजी तक की रैंक हमने आपको बता दी है और उसमें कितनी सैलरी आपको मिलती है ये भी हमने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी है। इससे रिलेटेड अगर आपका और कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।